14 जून 24 गंटा में हलका से मुध्धम बारिश लगभग साभी जागा में हुआ है Heavy to very heavy rainfall भी एक तो जागा में हुआ है अस्तरंगा पूरी के डिस्टिक्स में हाइस rainfall मिला 170.0 mm काकोतपूर में 129.0 mm एभी पूरी डिस्टिक्स में है कोतप का नियाली में 95.0 mm मलकानगिरी का मत्हिली में 88.0 mm कोतप डिस्टिक्स का तीगीर्या में 82.0 mm लांतापूर्थ कोरापूर्थ डिस्टिक्स का 77.4 mm कंकादाहाथ हिंकनान डिस्टिक्स में 72.2 mm जार्शेकुदा डिस्टिक्स का कोलाविरा में 66.4 mm इस आभी हेवी रेंपल इसले चप्ष कंटर में था और साउथ ओएस मोंसन भी एक्टिव था काल का हमारा जो लोग परिशर एरिया नर्थ ओएस्ट वेया बेंगल एट्वाइनि उरिशा गंगटी गोईस्ट बेंगल का पास का अभी लैंड एरिया में चला गिया है इसमें साउथ जर्केंड और नेवरोट एरिया में है तो और सीजनल जो रेंपल हमारा फास्ट जून से पोटीन जून तक है इसमें एक्सेज रेंपल हुआ है उरिशा में 95.1 मिलिमीटर हुआ है इस समय तक शाह भी होता है 70.8 मिलिमीटर तो 34% एक्सेज है और इस्टिक्ट वाइ इनफल हुआ है फाइफ डिस्टिक्स में एक्सेज मेंस मोर दन 21% जादा इनफल हुआ है और शाहभिक बाशाभिक का सबस बाकी डिस्टिक्स में था अभी अगला पांच दिन के लिए ये फोर्कास्ट रहेगा इसमें नेक्स 24 आउर्स में हलका से मुद्धम बारिश इंट कोस्टाल विषा में बनी प्लेश पे हने का चांस ज़स है वह क्वरी आवी रेंफल एक्क दो जाएगा में मिलनी इंटिरियो इफ्सटिक्स में हो सकता है मिलनी नर्थ इंटिरियर का शूंदरगार, शॉंवलपूर, देवगार, क्योंझनहर और और भी डिस्टिक्स तैसा वरागार, जार्शिकुदा, शौनपूर, बोध, उंगुल, कलाहंडी, खंदमाल, कुरापूर, मलकनगिर, एंखेनल, कोटब, जगत्षिंपूर, बुडी, बुलांगिर, एशाब डिस्टिक्स में एक तो जागा में एविरेंट पल हो सकता है। 24 hours का बाद कल 15th को भी मेनी प्लेस, most of the places में नौर्थ इंटिरूर्शे का डिस्टिक्स में बारिश रहेगा, मेनी पाकी डिस्टिक्स में मेनी प्लेस में हलका से मुद्धम बारिश रहेगा। शुन्दरगार, जास्टिक्दा, शंबलपूर, बारगार, बोलांगिर, शुनपूर, अंगुल, देवगार, इशाब इस्टिक्स का अंदर में एक तो जागा में हेविरेंट पल हो सकता है। सिक्स्टिंद को मेनी प्लेस में हलका से मुद्धम बारिश रहेगा। शुन्दरगार, जास्टिक्दा, देवगार, प्योंजर, संबल मुर में एद्धो जागा में हेविरेंट पल हो सकता है। सेवेंटिंद आइटिंद को रेंटफल अक्टिविटी थोड़ा काम होने का चांसिस है, इसमें हलका से मुद्धम बारिश रहेगा, हेविरेंटफल का चांसिस कम है। अभी फिशर्मन को शमुत्र जाने अगले वना किया है, नेक्स्ट फर्टी एट आउर्स तक क्योंकि लोग प्रेशर एरिया है और स्टीफ प्रेशर गाडियन्ट पी है, इसका बादूस से स्क्वाली वेदर और तेज हावा मेंस फर्टी टू फिप्टी गास्टिंग टू अगले वेदर बेंगल एरिया में नेली सेंट्रल बेंगल अट्रेंग नर्ड बेंगल और और अफ उरिशा कोस्ट में रहेगा, तो फिशर्मन को अगला फट्टी एटावर्स तक शमुत्र जाने के लिए वना किया है, वोबनेश्ट प्रेशर सीटी में जेनरेली क्लावड स्काई रहेगा, एक दो स्पेल सालका से मत्तम बारिश होने का चांसिस है, मैक्सिमान टेंपरेचर आभी मस्ट अफ दा प्लेशेस में कम रहेगा, क्योंकि क्लावडिनेस रहेगा.